नमस्कार मैं आसे स्पाठाक आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने परिवार परिक्षा प्लस में अभी अभी जैसे आप लोगों को पता चला कि पहले ही वाइरल हो रहा था नोटिस की SSC का जो एक्जाम है वो कही ने कही एक दिसंबर से स्टार्ट होगा लेकिन वेबसाइट पर कंफर्मेशन नहीं इसकी आई थी तो अभी SSC के द्वारा एक्जाम डेट की कंफर्मेशन कर दी गई है पहले जो वाइरल हो रहा था एक आर्टी आई के थुरू एक्जाम डेट के नोटिस मांगी गई थी जो एकदम सही साबित हुई है तो यहाँ पर देखना है कि SSC जो CGL का एक्जाम है पूरा फुल मोड में है मिशन रोजगार मोड में मोदी सरकार चोहे चल रही है कि जल्दी जल्दी एप्लिकेशन निकाले जाए और एक-दो महिने में उनको फाइनलाईज किया जाए उसी मोड में अब देखे तो कंबाइन ग्रेजुएट लेवल का जो एक्जाम है आपका वो एक-बारा से आपका स्टार्ट है ठीक है कब से स्टार्ट है एक-बारा से एक-दिसंबर से तेरा-दिसंबर तेलेगा और जैसे ही एक-जाम खतम हुआ वैसे दूसरा नोटिफिकेशन जो लगा हुआ था आपका स्सी आई-मडी का हमें लगा था यह लास्ट तक जाएगा लेकिन क्योंकि मैं इस लिए सोचता था लास्ट तक तेरा तक तो यह हुआ तो हो सकता है कुछ दिर और समय लेंगे दस दिन तो लास्ट दिसंबर आ जाएगा लेकिन यह तुरंत उसके बाद ही आपका सुरू कर देंगे 14-12 से और 16 क्योंकि बहुत जादे अप्लिकेशन इ वह भी SSC IMD क्योंकि इसमें क्या है आपका टायर वन होगा फिर टायर टू होगा यह सब जह मिला है लेकिन SSC IMD वाले जो है साइंटिफिक एसिस्टेंट वाले जो है इनका बहुत ही बहतरी जो है एक तरह से जौब बोल सकते हो सिंगल एक्जाम देना है यह जो सौ कोशन य आपके लिए बहतर होगा कि अगर आपका इस पर पकड़ हो गया कंप्यूटर और फिजिक्स वाले हो चाहिए लक्रानिक्स वाले हो तो आपका जो है सलेक्शन इसमें 100% कंफर्म हो जाता है कि अगर आप यहां पर 140-150 कोश्चन अच्छे अटेंट कर ले जाते हो तो यहां आप सेवर हो लेकिन यहां पर करने के बाद अभी टायर 2 दोगे फिर इसके हिसाप से फिर टायर 3 में जाओगे टाइपिंग वाली जो स्किल्स टेस्ट होती है तो थाड़ा लंबा प्रोसेस है तो जो रच्छे SSC IMD की तयारी कर रहे हैं मैं बस उनसे यही का हूँगा कि ल रहा है वह हम लाइफ करास्ट ले रहे हैं महीं कंपूटर ले रहा हूं लगतार आपको देखिये मैं पढ़ा रहा हूं तो वह चीज़ें हम कवर करा देंगे बाकी आपके जो रम सी क्यूज है वह भी आप हमारा जो है स्टार्ट हो जाएगा उससे रिलेटेड तो आपको अंदाजा लग जाए कि मेंली कोश्चन किस प्रकार से आपसे पूछा जाएगा तो जो बच्चे लगे हुए हैं अपनी तयारी को और तेजी से कर दो कोई भी समस्या कोई दिक्कत आती है तो आप इस वीडियो के कमेंट में जरूर बताईए टीम पूरी कोशिस करेगे कि आपके समस्याओं का समधान हो इसके साथ ही मैं आप सभी से विदा लेता हूं आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद